संठन में भागेदारी का जो एक नया परिकल्प पिछलों के सामने आया है, उससे पिछलों में उत्सा है OVC कमिशन को समयधानी दर्जा देना पिछलों के लिए बड़ा मंच है मोधी कैबिनेट में पिछले वर्गों के 27 सांसदों के कैबिनेट में इस्थान देना सर्ता में हिस्सेदारी का बड़ा फैसला है, नीट में 27 परसन इस्थान पॉलिसी लागो करना युवाव के लिए पिछले युवाव के लिए एक बहुत आयामी युजना है के लिए मेलर आयसी मां 6-8 लाग करना OVC उद्यानियों को देश के प्रदानमंत्री नरेंदर मोदी जी ने किसानों के भरी मांग पर तीनों किसी बिल जिसकी मांग लगातार देश के कुछ किसान संथन कभे थे उन तीनों बिलो को वापस लेकर इस बात का खेद भी जताया है कि शायद हम कुछ किसानों को संतुष्ट नहीं कर सके उनको बिलो की योगता सफलता के बारे में नहीं बता सके तो में और हम जैसे तमाम देश के लोग ये महसूस करते हैं कि नरेंदर मोदी जी ने देश के प्रदानमत्री जी ने दरिया दिले दिखाई है बड़े दिल का परिचे दिया है और जो लोग संतुष्ट नहीं थे भी लोग के माधियम से उनको संतुष्ट करने के लिए किसान हित में अपने फैसले को वापस लिया है जिसके पुर्ति किरिया अलकिरिया पुरे देश के किसानों में एक उल्लास के साथ दीख रही है कल मोदी जी की गोशना के बाद हाजार लाखों किसानों ने खुशी जाहिर की है मिठाईयां बाटी हैं धोल बजाए हैं तो मतलब साफ है किसानों ने मोदी जी के फैसले को शरा है और हम यह महसूस करते हैं कि वर्तमान समय में हमारी सरकार ने किसानों के की मांग को सुविकारते वे अपनी सोच के साथ समझोता किया और किसानों के पक्स में फैंस लाएगा जो उत्तर परदेश के पच्पर परतिसत पिछले वर्गों को रिप्रेजेंट करता है अभी इसी महीने मोर्चे के द्वारा लखनव के अंदर 19 समाजिक समेलन संपन किये गए इस नमबर के महीने में सभी संक्रात्मक अठान में जिलों में OBC मोर्चा बैठके करने जा रहा है दिसंबर के महीने में OBC मोर्चे के द्वारा उत्तर परदेश में 202 बड़ी रैलिया की जाएंगी और सदस्त अभिहान के माध्यम से पिछलों को जोड़ने के अभिहान को तिरु करने के लिए जा रहे हैं जन्ता पार्टी पर पहले से भी अधिक भरोसा कर रहे हैं निस्चित है 2022 का चुनाओं भी बारतिय जन्ता पार्टी के लिए फिर एक बार 300 के पार्ट के नारे को पूरा करने वाला है देश में पहली बार मोदी जी की सरकार है जिसने ओबी सी कमिशन को समयधानिक दरदा दिया OBC समाज के 27 संसदों को कैबनेट में इस्थान दिया 27 परसेट रिजर्वेशन नीट में दिया देश रुत्तर परदेश का पिछला ये समझता है कि देश में पहली बार किसी सरकार में पिछलों को सत्ता में हिस्सेदारी समयधानिक दिकारों को दिलाने का प्रयास और संट ने भगदर देने का काम किया है तो बाते जलता पाटे ने किया इसलिए अखलेश जी कुछ कहें बसपा कांग्रेश कुछ कहें पिछले वर्गों के लोग अब उत्तर प संक्त송 प्रकरिया प्रारम होगी आवेद्न होंगे करियाए परतिक्रियाएं ऐ बढ़ेंगी जिता ओ समाजीक शंतुलन चेतर के अनुसार प्रतियासी के बारे में नेने लिया जाएगा तो सीटों के बटवारे के विशे में या मोर्चे के सीटों के बारे में अभी कुछ भी कहना जल्दबाजी होगा हमारी पार्टी हो सायोगी संक्टन हो या विपक्षी पार्टिया हो उनको अपनी बात कहने का हक है, वो कह रहे हैं, उनका संबान है इस पर पहले से ही सुप्रीम कोट में हमारी सरकार ने एफडेविट फाइल किया है चुकि वर्तमान प्रस्तितियां जनगर्णा के पक्ष में नहीं है इसलिए सरकार ने अभी उसको रोका है देश के परधानमंती नरेदर मोधी जी देश के बारे में लेने में कभी कोई कोता ही नहीं करते 370 का मामला हो, 35 का मामला हो, 3 तलाक का मामला हो, GST का मामला हो इसी परकार से मोधी जी ने तीन किसानों के कुछ संतुस दड़ों की मांग को स्रिकार करते वे तीन बिलों को वापस लिया है, अगर समाजवादी पार्टी इसका सरे लेने की कोशिश कर रही है, तो मैं समझता हूँ कि उन्हें अपने इस तरह के अभियान को पुनरविचार करना चाहिए, और समझवादी पार्टी को समझ जाना चाहिए, कि उन्हों की सत्ता को परदेश देश की जनता अच्छी तरह से जानती है और हम यह कह सकते हैं कि देश के हित में देश के कल्यान के हित में किसानों कित में मोधी जन्य फैंसला लिया है जिसका लाब किसी पार्टी को लेने का अधिकार नहीं है